हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब दोस्तों आप अगर blogging करते रो blogging से पैसा कमाते हो अपना article वगियर लिखते हैं अपने website पर तो आपको यहाँ पो अपने वेपसाइट का जो content है उसको सेक्योर कर लेना चाहीए क्या होता है कि जब हम लोग अपना content लिखते हैं और बहुत से लोग होते हैं हमरी website को follow करते हैं और वो क्या करते हैं कि हमारी ही content को copy cut करके paste करते हैं अपने blog website पर तो इससे क्या होगा कि सपोज करी आप अपनी website पर कोई भी article लिख रहे हैं publish कर रहे हैं और अभी वो google में crawl ही नहीं किया discovery नहीं किया उससे पहले वो copy करके paste कर देता है और उसकी यहां पर जो website है वो पहले crawl हो जाती है तो आपका content जो है न वो हो जाएगा problem आपकी वो Google जो समझेगा उसको कि यह तो old content है इसने इसका copy किया है जबकि आपने copy नहीं किया है Google जो है गलत आपको ही समझ लेगा आपकी website को ही गलत समझ लेगा तो ऐसे में आप कैसे क्या कर सकते हो कि कोई भी आपके जो article है उसको कोई copy न कर पाए हम लोग ऐसी settings करेंगे कोई भी अगर हमारे article को copy करना चाहेगा तो वो copy ही नहीं होगा यह process कैसे करेंगे इस वीडियो में बताऊंगा इस वीडियो को देखिए बहुत ही जरूरी वीडियो है पूरा जरूर देखिएगा अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करिएगा चैनल पे पहली बार आए हैं पाद simple सा आपको add a gadget पे sidebar का जो gadget add करने का option इस पर click कर देना है add a gadget then आपको यहां पे देखिए HTML Java script को select कर लेना है plus button पे click करेंगे then यहां पे आपको एक code paste करना है मैं code दे दूंगा वीडियो के description में मैंने इस पर एक article भी लिखा है तो आप वहां पे जाईएगा यह code आपको मिल जाएगा ठीक है तो इसको paste कर देना है और simple सा आपको save कर लेना है और आपका content कोई भी चोरी नहीं कर पाएगा copy नहीं कर पाएगा ठीक है तो इसको चलिए हम save कर देते हैं यहाँ पे save करने के बाद आपको simply सा save arrangement पे click कर देना है अब save करने पे save arrangement और view block पे click करते हैं अब देखते हैं हमारा content जो है copy होता है कि नहीं यह मेरा website है अब चलिए हम यहाँ पे अपने website का कोई भी content copy करके देखते हैं यह हमारा post है इस post को चलिए open कर लेते हैं यहाँ पे अब देखेंगे आप दोस्तों कि मेरा यहाँ पे copy करने का option जो है right click करके हम copy करना चाहते हैं पूरा हम select करना चाहते select नहीं होगा I hope यह वीडियो पसंद आपको पसंद आपको पसंद आपको लाइक करें Thanks for watching